सब्सक्राइब करें मेरे चैनल एस Hammer को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे तेज पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, एस Hammer में आपका स्वागत है। आज की जो ये वीडियो है इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री द्वारा निर्मित पॉइंट टू टू कैलिबर की revolver के ऊपर है। ये revolver पूरी तरह से एलॉय की बनी है और इसमें वुड की ग्रिप मिलती है। बाकी revolver में जहां बीच से ब्रेक होके गोलियां भराती हैं, इसमें साइड में स्लाइड करके गोलियां भराती हैं। बाकी revolver में छः गोलियां एक बार में भराती हैं, इसमें आठ गोलियां भराती हैं। तो ये आठ राउंड की मैगजीन इसके अंदर समझ लीजिए है। प्लस इसका वेट हल्का है, चूँकि ये मेटल में अलॉय की बनी हुई है, वुड की ग्रिप है, तो काफ़ी कॉम्पैक्ट, काफ़ी अच्छी दिखने में ये गन होती है। इस पर जो पेंट है वो पाउडर कोटिंग है, कुछ में पेंटेड होती थी लेकिन अभी जो आ रही है इसमें पाउडर कोटिंग पेंट होती है। तो काफ़ी अच्छी revolver Indian ऑर्डिनेंस में बनाई गई। रेंज इसकी थोड़ी कम होती है, पॉइंट टू टू कैलिबर ज़्यादा इम्पैक्ट तो नहीं करती है, आवाज़ भी ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन एक अगर आप गन रखने के शौकीन हैं तो ये वेपन भी आपके पास होनी चाहिए। तो हाल फिलहाल इस गन की जो वेट है वो 320 ग्राम होती है टोटल वेट। इसके अंदर जो पॉइंट टू टू कैलिबर की गोली लगती है वो 3.34 ग्राम्स की होती है, जिसमें आठ राउंड की गोलियां लगने के कारण इसका वेट हो जाता है गोलियों का छब्बीस दशमलव सात दो, यानी सैंत-, सत्ताईस ग्राम के लमसम ये इसकी आठ गोलियां पड़ती हैं। यानी टोटल वेट इस गन का हो जाता है three four six point seven two grams, यानी लगभग लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम की फुल्ली लोडेड गन होती है। तो ये वज़न में काफ़ी अच्छी है, अगर आप कैरी कर रहे हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये गन आप कैरी कर रहे हो। जो इसकी गोलियां हैं छोटी-छोटी होती हैं, बहुत ज़्यादा हैवी तो नहीं होती, आवाज़ भी, लेकिन इम्पैक्ट अच्छा खासा करती हैं। आ, अभी मैंने इसको चलाया हुआ है, मगर इस वीडियो में आपको चला के नहीं दिखा सकता हूँ, लॉकडाउन के कारण कहीं मैं बाहर नहीं जा पा रहा। तो आगे कभी किसी वीडियो में मैं आपको इसको चला के भी दिखाऊंगा। इसको रिफिल करते हुए आप देख सकते हैं इसमें आठ गोलियाँ किस तरीके से फिल की जाती हैं। ये revolver point two two calibre की है, इसका जो वेट है वो 320 ग्राम है, barrel की जो लेंथ है वो 65 एम एम है, कैपेसिटी एट राउंड है, ग्रिप जब आप लेंगे तो वुडन मिलती है आपको। ओवरऑल साइज़ जो है लेंथ है वो एक सौ पचासी एम एम है, विथ जो है एक सौ सोलह एम एम है। रेंज लगभग 20 मीटर कंपनी का दावा है, मगर मैं मानता हूँ 15 मिनट में एक्यूरेट हो सकती है। एक्शन जो है इसमें दोनों एक्शन है, आप Single Hammer भी इसको चला सकते हो, रैपिड फायर भी आप इस पर कर सकते हो। प्राइस जो इसका है काफ़ी सस्ता है, साठ हज़ार रुपये की ये है इंक्लूडेड टैक्स। तो आप साठ हज़ार में एक revolver इस तरीक़ा की ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये revolver अच्छी ही है, हर चीज़ में अच्छी है, लेकिन इसके साथ माइनस पॉइंट भी है। सबसे बड़ी माइनस पॉइंट ये है कि इसमें सेफ्टी लॉक नहीं है, यानी ये थोड़ी सी डेंजरस हो जाती है रखते समय, क्योंकि आप अगर इसमें गोली भर के रखे हो तो आप लॉक नहीं है Hammer, जिसके कारण ये कभी भी बाई एक्सीडेंट ये चल सकती है। तो इसकी सबसे बड़ी माइनस पॉइंट यही है।
और जो दूसरी माइनस पॉइंट इस revolver में है वो ये है, इसे बिना आप गोलियों के ना चलाएं, यानी ब्लैंक फायर बिल्कुल ना करें। इसके साथ जब आप ब्लैंक फायर करते हैं तो इसकी रिम के ऊपर जिस पे गोलियां रखी अटकती हैं उस पे भी हिट करती है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ हिट्स आपको नज़र आएंगे। तो ये इसकी सबसे बड़ी माइनस पॉइंट है, यानी ये डैमेज पहुँचाती है अपने गन को ही। तो इसकी जो रिंग्स हैं वो ख़राब हो जाएंगी और जब रिंग ख़राब हो जाएंगी तो एग्जैक्ट करना और गोली को लगाने में प्रॉब्लम आ सकती है। प्लस अगर इस रिंग को ठीक से सेट न किया जाए तो वो बॉडी में भी डैमेज पहुंचा सकती है। जैसे कि आप देख सकते हैं वहाँ ब्लैक कलर उतर चुका है और वहाँ पे काफ़ी स्क्रैचेस आ चुके हैं। तो ये इसकी एक माइनस पॉइंट भी है, यानी देखने में तो revolver अच्छी है, चलाने में भी अच्छी है, वेट काफ़ी कम है, मगर माइनस पॉइंट दो ज़रूरी है। मगर हाल फिलहाल फिर भी ये देखने में काफ़ी सुंदर है, कॉम्पैक्ट है, एक हाथ में बखूबी आ जाती है, चलाने में भी आरामदायक है, ट्रिगर काफ़ी आरामदायक है, ट्रिगर लाइट है। तो कुल मिला के आ, कुछ कमियां भी हैं तो कुछ अच्छाइयाँ भी हैं। अगर कैरी कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आपके पास ये गन है। मैं कोशिश करूंगा जल्दी आपको इसकी फ़ायर की भी वीडियो दिखा सकूँ कि किस तरह से फ़ायर करती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।
Thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत।